इस क्वेश्चन में हमें ये टेबल गिवन है और मीडियन एज निकालनी है। यार सबसे पहले तो आप टेबल को देखोगे ना तो यहाँ पे below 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 की बात हो रही है। यानी यहाँ पे ये लेस देन का टेबल गिवन है मुझे। मुझे मीडियन निकालना है। तो पहले इस टेबल को मैं नॉर्मली कन्वर्ट करूँगा, नॉर्मल टेबल बनाऊँगा, ठीक है। नॉर्मल टेबल के लिए बिलो ट्वेंटी, बिलो ट्वेंटी तो कोई भी नंबर हो सकता है जीरो से ट्वेंटी के बीच में। तो मैं यहाँ पे एक टेबल बनाता हूँ और बिलो ट्वेंटी को लिखता हूँ यहाँ पे जीरो से ट्वेंटी, लेकिन यहाँ पे जीरो नहीं यूज़ करेंगे हम, एटीन यूज़ करेंगे, ठीक है। एटीन क्यों यूज़ करेंगे? क्योंकि आप देखो क्वेश्चन में गिवन है persons having the age eighteen years onwards, ठीक है। तो यहाँ पे गिवन है कि यहाँ पे पॉलिसी कुछ दी है, एटीन ईयर से ऊपर ही पॉलिसी दी है लोगों ने, ठीक है, कंपनी ने। तो एटीन से ऊपर मतलब यहाँ पे मिनिमम वैल्यू एटीन होगी और ये बिलो ट्वेंटी है तो ये होगा एटीन से ट्वेंटी। लेकिन अगला वाला जो होगा मेरा यहाँ पे तो ये होगा एटीन से ट्वेंटी। लेकिन अगर अगले वाले की बात करूँ, ये है बिलो ट्वेंटी फाइव, तो अगर मैं इसको क्लास में कन्वर्ट करूँ तो एक है ट्वेंटी से नीचे, ठीक है, एक है ट्वेंटी फाइव से नीचे, तो ये यहाँ पे एटीन मान लेता हूँ, ये डॉट से डिनोट करा है क्योंकि इसके बाद कुछ नहीं है। तो एक है बिलो ट्वेंटी, तो बिलो ट्वेंटी का मतलब एटीन से ट्वेंटी, एक है बिलो ट्वेंटी फाइव, तो बिलो ट्वेंटी फाइव तो मैं करूँगा नहीं, एटीन से ट्वेंटी फाइव तो करूँगा नहीं, तो ये होगा मेरा ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ऐसे ही जितने भी बीच में है वो सारे पच्चीस से तीस, तीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस, एंड सो ऑन, ठीक है। तो ये मेरी एज आ गई, क्लासेस मेरी ये आ गई। अब नंबर कैसे निकालना है वो देखते हैं। तो उसके लिए मैं दोबारा बनाता हूँ ये। तो पहला नंबर एटीन मिनिमम वैल्यू है, उसके बाद ट्वेंटी है, उसके बाद ट्वेंटी फाइव है, उसके बाद है मेरी थर्टी, ठीक है। मुझे पता है ट्वेंटी से कम है दो लोग, ठीक है, तो यानी एटीन से ट्वेंटी कितने लोग होंगे, दो ही लोग होंगे। अब गिवन है ट्वेंटी फाइव से बिलो है सिक्स, यानी पच्चीस से बिलो मेरे सिक्स पीपल हैं, ठीक है। तो पच्चीस से बिलो सिक्स है, एटीन से ट्वेंटी के बीच में दो हैं, तो यहाँ पे कितने होंगे बीस से पच्चीस के बीच में, सिक्स माइनस टू यानी फोर, ठीक है। सिमिलरली थर्टी से बिलो, थर्टी से बिलो, थर्टी से बिलो मुझे गिवन है ट्वेंटी फोर, ये ट्वेंटी फोर लोग हैं, टोटल ट्वेंटी फोर लोग हैं, और मुझे पता है ट्वेंटी फाइव से बिलो सिक्स हैं, तो पच्चीस से तीस के बीच में कितने होंगे, चौबीस माइनस सिक्स है ना, तो twenty five minus six, twenty four minus six यानी ट्वेंटी एट है ना। यानी मैंने क्या करा, इन दोनों को माइनस कर दिया ऊपर नीचे, ऐसे ही इन दोनों को करूंगा तो इसकी क्लास आ जाएगी किसकी, थर्टी से थर्टी फाइव के बीच में। तो थर्टी से थर्टी फाइव के बीच में फोर्टी फाइव और ट्वेंटी फोर को माइनस कर दो, ट्वेंटी वन। थर्टी फाइव से फोर्टी के बीच में, थर्टी फाइव से फोर्टी के बीच में इन दोनों को माइनस कर दो तो ये आएगा थर्टी थ्री। ऐसे ही इन दोनों के बीच में इन दोनों को माइनस कर दो, eighty nine minus seventy eight, eleven. ऐसे ही इन दोनों को कर दो थ्री, इन दोनों को कर दो सिक्स, इन दोनों को कर दो टू, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा नॉर्मल टेबल कुछ ऐसे आ गया। बस एक चीज़ का ध्यान रखना, जब भी एच की बारी आई यानी क्लास साइज की, क्लास साइज, तो यहाँ पे ये वाला नहीं लोगे, ये वाला लोगे, क्योंकि सबका सेम है बाकी। एटीन से ट्वेंटी मैटर नहीं करता, ठीक है? तो आप लोगे ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी यानी फाइव ओके ऑल राइट तो मेरा टेबल कुछ ऐसे, अब मेरा दोबारा नया क्वेश्चन शुरू करते हैं। मेरे को ये टेबल गिवन है मीडियन निकालना है। मीडियन के लिए फॉर्मूला मेरा ये होता है। सबसे पहले हम यहाँ पे इन सबका सम लिखते हैं, वो है क्यों, जो कि हंड्रेड गिवन है हमें। और इन सबका सम करके भी देख लेना, ठीक है? कभी कभी लिखते लिखते गलती हो जाती है। ओके फिर हम निकालते हैं कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी के लिए ये सेम रहता है टू का टू सेम अगले वाले के लिए ये वाली कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी ये वाली फोर इन दोनों को ऐड कर देते हैं टू प्लस फोर सिक्स इस वाले के लिए सिक्स और इसको एटीन इन दोनों को ऐड कर दूँगा six plus eighteen twenty four अगले वाले के लिए ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी वन को ऐड कर दूँगा फोर्टी फाइव फिर फोर्टी फाइव और थर्टी थ्री को ऐड कर दूँगा सेवेंटी एट एंड सो ऑन ये ध्यान रखना कि इसकी जो लास्ट वाली है और ये जो सम है, ये दोनों सेम आना चाहिए, ठीक है? ओके सेम है तो बढ़िया। अब हम निकालते हैं मीडियन क्लास मीडियन क्लास के लिए सबसे पहले आप एन निकालोगे। एन होता है सिग्मा एफ़ आई यानी यहाँ पे हंड्रेड है। अब इसका एन बाई टू करोगे एन बाई टू की वैल्यू फिफ्टी आती है, ठीक है? तो एन बाई टू की वैल्यू फिफ्टी का मतलब हमें ऐसी क्लास निकालनी है जिसकी कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी फिफ्टी से जस्ट ऊपर हो, ठीक है? फिफ्टी से जस्ट ऊपर। तो ये 45 है, ये 78 है 78 जस्ट ऊपर है 50 के तो ये पूरी क्लास होगी मेरी मीडियन क्लास, ओके? ये पूरी क्लास मीडियन क्लास। अब यहाँ पे एल होता है लोअर लिमिट मीडियन क्लास का तो ये 35 है। एन बाई टू हमने अभी निकाला, ये था 50 एच की वैल्यू है यहाँ पे 25 माइनस ट्वेंटी यानी 5 अब ये जो कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है ना, आप ध्यान रखना ये जो राइट साइड में वैल्यू होती है, ये हमेशा पॉजिटिव होती है मीडियन के लिए और मोड के लिए भी, ठीक है। पॉजिटिव का मतलब कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी 78 तो नहीं हो सकती, क्योंकि 50 माइनस सेवेंटी नेगेटिव आ जाएगा। तो कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी जो ये होती है, वो होती है इसके पहले वाले की, यानी 45 तो ये वैल्यू 45 आएगी। और ये फ्रीक्वेंसी ये फ्रीक्वेंसी है, ये वाली फ्रीक्वेंसी यानी 33 ठीक है। तो ये कुछ ऐसे, ये सारी वैल्यूज़ हैं। इसको लिख लेता हूँ एन बाई टू मेरा फिफ्टी है तो मेरी ये मीडियन क्लास होगी। एल की वैल्यू थर्टी फाइव एच की फाइव कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी की फोर्टी फाइव और एफ़ की थर्टी थ्री ये सारी वैल्यूज इस फॉर्मूले में पुट करूँगा तो मीडियन मेरा ये आता है, पर आंसर अभी खत्म नहीं होता है। आंसर आपको लिखना पड़ेगा कि median age is thirty five point seven six years okay.